नमस्कार किसान भाईयों, ट्रेक्टर जंक्सन की इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं VHT सक्ती विराज 95DI ट्रेक्टर का वीडियो और इस वीडियो में हम आपको इस ट्रेक्टर के फीचर्स, स्पेसिविकेशन्स और कीमत की पूरी जानकारी देंगे। सबसे पहले इस ट्रेक्टर के डिजाइन की बात करें तो इसका डिजाइन एरो डायनेमिक दिया गया है जो की काफी शानदार लगता है और ऐसा डिजाइन होने की वज़े से इसकी रोड पर चलने की अधिक्तम स्पीड बहुत अच्छी होती है क्योंकि ये अच्छे से हव को काटते हुए चलता है सामने से एक ट्रेक्टर बहुत सुनदर लगता है भेतरिन डिजाइन वाली फ्रंट ग्रिल दी गई है जो ट्रेक्टर की सुनदरता में चार चान लगाती है और तेज रोसने वाली हैलोजन लाइट दी गई है जिससे आप रात के समय आसानी से काम क कर सकते हैं आगे की तरफ वजन भी दिया हुआ है जिससे भारी ट्रोली वे भारी उपकरण के साथ काम करते हुए ट्रेक्टर आगे से उठता नहीं है इस ट्रेक्टर का बॉनट सिंगल पीस दिया गया है जिसे आप आसानी से खोल सकते हैं इसे खोलने में आपको चोर नहीं लगाना पड़ेगा क्योंकि ये हाइड्रोलिक सिस्टम से काम करते हैं बॉनट अपने आपी उपर चला जाता है इस ट्रेक्टर का एयर फिल्टर ड्राइटाइप और ड्यूल एलमेंट वाला दिया गया है साथ ये इंडिकेटर भी दिया गया है जो फिल्टर चौक होने की जानकरी आपको दे देगा जिससे आप एयर फिल्टर को साफ करके नुकसान से बस सकते हैं इसका एयर फिल्टर 99.9% सुद्ध हवा इंजिन तक पहुचाता है जिससे इंजिन बहतर तरीके से काम करता है इंजिन की कूलिंग के लिए बड़ा रेडियेटर दिया हुआ है और बोनट के अंदर होने से सुरक्षित रहती है चोरी होने या भीगने का खत्रा नहीं रहता 12 वोल्ट और 35 एंपियर का अल्टरनेटर दिया गया है और 12 वोल्ट वे 2.2 किलोवाट की स्ट्राटर मोटर भी दिये गई है इसका फ्रंट एक्सल एड़जेस्टेबल दिया गया ह जिसे अपने काम की जरूरत के एसाब से सेट कर सकते हैं अगर आप इस ट्रेक्टर के साथ लोडर का काम करना चाते हैं तो इसके लिए होल दिये गए हैं जिनमें लोडर फिट कर सकते हैं इसका बोर वेश ट्रोक 105 वाई 120 mm का होता है वी एश्टी सकती 95 डिया ट्रेक्टर के इंजन की बात करें तो इस ट्रेक्टर में 3 सिलेंडर और 45 होर्स पाउर की ताकत वला किरलोस कर का इंजन होता है जिस पर किसान भाई काफी विस्वास करते हैं इंजन रेटेड आर्पेम 2000 दी गई है और इंजन की क्यूविक चमता 320 CC की है जिससे इंजन ज्यादा आवाज नहीं करता और बहतरीन टॉर्क उत्पन करता है इस ट्रेक्टर में अपनी सिरेने के हिसाब से काफी अच्छी टॉर्क मिलती है और कम्पनी ने इसका इस्टिकर भी ट्रेक्टर पर लगया हुआ है बोस कम्पनी का इन लाइन फ्यूल पंप दिया गया है अब बात करते हैं ट्रांसमिसन की भी एश्टी सकती 90-45 डिया ट्रेक्टर में कॉंस्टेंट मैश टाइप का ट्रांसमिसन दिया गया है जो की सेंटर सिफ्ट होता है इसमें 8 गियर आगे के लिए और 2 गियर पीचे के लिए दिये गए हैं प्लेट फार्म काफी खुला होता है जिससे आपके पैरों को पूरा आराम मिलता है क्लच के लिए सिंगल वे डियूड दोनों विखल्फ मिलते हैं अपनी ज़रूरत की इसाफसे आप कोई साभी ले सकते हैैं अगर आप डियूड क्लच लेते हैं तो इसकी लाइफ जयादा होती है और इसका मैंटिनेंस घर्च कम होता है ब्र प्रेक के पास ही पार्किंग ब्रेक और पैर की रेस दी गई है। इस ट्रेक्टर की आगे की तरफ चलने की अधिकतम स्पीड 32.3 किलोमेंटर प्रति गंटा की है। जिससे पावर स्टेरिंग की लाइफ ज्यादा होती है और यह बहतर तरीके से काम करती है। इसमें कार की तरह स्टेरिंग पर ही होर्न दिया गया है। इसका डेस बूर्ड काफी सुनदर डिजाइन किया गया है। जिसमें डीजल, आर्पेम, बैटरी और घंटे के अलग-अल इसका डीजल टेंक 50 लेटर का दिया गया है, जिससे एक बार भरवकर आप पूरा दिन निश्चिंतों कर काम कर सकते हैं। वी एश्टी सकती 95 डीए ट्रेक्टर की ड्राइविंग सीट काफी आरामदायक और एडजेस्टेबल दिया गया है। इससे आप एक लिवर की सायता से अपनी सुजदा के इसाब से सेट कर सकते हैं। इसके फैंडर पर भी सीट दियु जिससे आप आसानी से इन पर बैठ सकते हैं। धोनों फैंडर के बीच में फेंडर गार्ड भी दिया गया है। जिससे फैंडर ज्यादा वाइबरेट नहीं होते, इन पर कुछ जरूरी बातें भी बताई गई हैं जिसे ट्रेक्टर के रखरकाव से संबंदित कुछ बातें और खेत वे रोड के काम के दोरान टायरों में कितनी हवा होनी चाहिए यह भी बताया हुआ है ड्राइविंग सीट के पीछे की तरफ रिफलेक्टर और बोतल हुल्डर दिया गया है शांदार डिजाइन वाला मजबूत टूल बोक्स दिया गया है साथ ही सिंगल डीसी वाल भी दिया गया है अगर आप ट्रॉली में लाइट या इंडिकेटर काम मिलेते हैं तो इस इलेक्टरिक पॉइंट से कनेक्ट कर सकते हैं किसान भाईयों इसकी सीट के पीछे आपको एक इस्टिकर मिलेगा PDI का इसका मतलब है प्री डिलिवरी इंस्पेक्शन मतलब कम्पनी से निकलते समय इस ट्रेक्टर की पूरी जांच होती है ताकि किसान भाईयों को कोई समश्या ना आए इस ट्रेक्टर के PTO सिस्टम की बात करें तो इसकी PTO 540 आरपेम पर काम करती है और इसकी PTO पावर 41.5 HP की है PTO ओपरेट करने का लिवर सीट के पास ही दिया हुआ है आपकी सुविदा के इसाफ से इस ट्रेक्टर में मोबाईल चार्जिंग पॉइंट भी दिया गया है इस ट्रेक्टर के हाइडरोलिक सिस्टम की बात करें तो इसमें 1800 किलोगराम की लिफ्टिंग की चमता दी हुई है सेंसिंग के लिए 3 पॉइंट दिये गये हैं आप अपनी जमीन के इसाफ से उपकरन सेट कर सकते हैं इस ट्रेक्टर में कमपनी फिटेट हिच मिलता है जो एड़जेस्टिवल होता है इसे आप अपनी जरूरत के इसाफ से एड़जेस्ट कर सकते हैं हैडरोलिक के लिए भी अलग से ओयल दिया गया है जिससे इसकी स्पीड अच्छी होती है और आप कम समय में आसनी से काम कर सकते हैं लिफ्ट में चैन की जगे ये जैक सिस्टम दिया गया है जिससे लिफ्ट को सेट करना काफी आसान होता है ट्रेक्टर पर चड़ने के लिए सिंगल फूट स्टेप दिया गया है अब बात करते हैं VHD सकती 95 डिया ट्रेक्टर के टायर साइज और डायमेंशन की इस ट्रेक्टर के आगे वाले टायर 616 के साइज में और पीछे वाले टायर 1326 वे 1429 के विकल्प में दिये गए हैं टायर साइज इस स्रेणी के हिसाब से काफी बड़ा है जिससे सिलिपेज की समझ्या नहीं होती इस ट्रेक्टर की कुल लंबाई 310 mm की है चोड़ाई 1820 mm की है उंचाई 3330 mm की है किसान भायूश ट्रेक्टर की उंचाई अपनी स्रेनी के इसाप से काफी ज्यादा है जिससे ट्रेक्टर ज्यादा उंचा और दमदार लगता है इसका ground clearance 440 mm का है और ये भी अपनी स्रेनी में श्रेष्ट है इस ट्रेक्टर का wheel track 1820 mm का है VHT सक्ती 90-45DI ट्रेक्टर की वारंटी 2,000 घंटे या 2,5 साल की आती है और इसकी कीमत है 6,90,000 रुपे से 7,20,000 रुपे तक कीमत में आपके राज्यवेचेत्र के साब से थोड़ा अंतर भी हो सकता है तो किसान भाईयो आपको VHT सक्ती का यह ट्रेक्टर 90-45DI कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं किसी और ट्रेक्टर का वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका नाम भी कमेंट करके बताएं ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटी वाले बटन को जरूर दबाएं ट्रेक्टर जंक्शन के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद